So hey everyone, welcome back, welcome back to RADHIKA CLASSES। तो भैया आज सबसे बड़ी चीज यहाँ पे ये पूछी जा रही है, क्या सर हमारे टर्म टू के Boards Exams होंगे या नहीं? तो मेरे टाइटल और थंबनेल से देख के आप लोग समझ गए होंगे भी हमारे Boards Exams होने या नहीं होने, ठीक है। तो इसका जवाब मैं आपको आज दूँगा, कुछ चीजें आपको बताऊँगा भी Boards Exams होने के चांसेस कितने हैं और कितने नहीं है। तो पहली बात तो करूँ यार, आपके, आपने ये देखा होगा भी हमारा जो न्यू वेरिएंट आ रहा है कोरोना का, हर साल आता है भाई, अब ये तो तीसरा साल हो गया, मतलब अभी मीम्स बन रहे थे भाई इसकी डिग्री कंप्लीट होने वाली है, हमारा कोरोना ग्रेजुएट होने वाला है। तो भाई <laughs> इसकी बात करूँ तो हमारे पास क्या होगा भाई, कोरोना का नवा वेरिएंट बहुत तेजी से फैल रहा है, बहुत जल्दी से इसके केसेस बढ़ रहे हैं। आ, कल के केसेस देखे जाए तो इंडिया में वन लाख प्लस केसेस हैं, बहुत टाइम बाद मतलब ऐसा हुआ भी हमारे पास वन लाख प्लस केसेस होंगे, मतलब इसका जो स्पीड है कोरोना के बढ़ने का वो बहुत ज्यादा हो रहा है। तो इसको देखते हुए मोस्टली स्टेट ने अपने स्कूल्स को बंद कर दिए, स्कूल कॉलेजेस, कॉलेजेस को और इंस्टीट्यूट को बंद कर दिया गया है। तो आपके स्टेट में क्या कॉलेजेस और स्कूल्स वगैरह बंद हुए हैं नहीं, ये मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। आ, कहाँ कहाँ बंद हो गए वो मैं आपको बता देता हूँ। कहीं, आ, कहीं तो ये बोला जा रहा है विंटर वेकेशन की वजह से बंद किए गए हैं। सब जानते हैं ये स्कूल बंद क्यों गए किए गए हैं, सबको पता है। यूपी के अंदर 14 जनवरी तक स्कूल बंद है और फिर बिहार के अंदर 21 जनवरी तक, और चंडीगढ़ के अंदर तो ये बोल दिया अभी बंद है, नेक्स्ट नोटिस तक आपको खोल के दिया जाएगा, बता दिया जाएगा भी कब हमारे स्कूल्स खुलने वाले हैं, ठीक है। फिर अब बात आती है यार, ये जो टर्म टू एग्जाम्स है ये होने कब थे? अगर कोरोना की सिचुएशन ठीक रहती, सब कुछ ठीक होता, तो ये बोर्ड एग्जाम CBSE ने नोटिफाई किया था भी हम इसको कंडक्ट करने वाले मार्च के अंदर या फिर अप्रैल के अंदर, अप्रैल के अंदर या मार्च के अंदर, मतलब आज से अभी जनवरी चल रही है, आज से तीन महीने बाद इसके एग्जाम्स के होने के चांसेस होते, ठीक है। अब बात की जाए यार सर, अब टर्म टू के एग्जाम होंगे क्योंकि कोरोना बहुत ज्यादा फैल रहा है, क्योंकि ये जो नवा वेरिएंट आया है बहुत ज्यादा फैल रहा है, क्या एग्जाम होंगे? तो भाई उसके लिए मैं बोल दूं ये एग्जाम आपके, जहाँ तक मुझे लग रहा है भी डेफिनेटली आपके एग्जाम होंगे, क्योंकि जो गलतियाँ बोर्ड ने लास्ट टाइम करी एग्जाम को कैंसिल करके, जो बच्चों का डिजर्विंग कैंडिडेट्स के साथ हालात हुए उनको ना दोहराते हुए CBSE ये एग्जाम जरूर लेगा, क्योंकि जो डिजर्विंग कैंडिडेट्स है सबसे ज्यादा वो सफर करे थे जब एग्जाम कैंसिल हुए थे। आ, जो ये वीडियो देख रहे हैं शायद जिनके एग्जाम्स हो चुके हैं लास्ट टाइम, उनको पता होगा भी वो कैसे सफर करे। आ, मतलब उनके लिए बेनिफिट था जो कुछ नहीं पढ़े थे यार ज्यादा, उनके मार्क्स मिल गए थे, लेकिन जो डिजर्व करते थे उनके मार्क्स कम आए थे। तो ये बच्चे समझते होंगे जो लास्ट ईयर के होंगे, आप अपने सीनियर से पूछ सकते हैं ये चीजें। तो भाई ये चीजें सारी मैटर करती है। भी हमारे पास अभी टर्म वन के, टर्म टू के Boards Exams आपके होंगे। टर्म वन उन्होंने बहुत अच्छे से कंडक्ट कराया ऑब्जेक्टिव मोड में। अब बारी आती है टर्म टू की, तो भाई टर्म टू होंगे। मैं कैसे इतना श्योरिटी से बोल सकता हूं भी होंगे, क्योंकि यार मैं सिचुएशन देख रहा हूं, ऑब्जर्व कर रहा हूं भी 15 टू 18 जो एज वाली वैक्सीन है वो इंडिया में आ चुकी है और इतने जोरों शोरों से वैक्सीन लगाई जा रही है, हर स्कूल में जाके वैक्सीनेट कर रहे हैं बच्चों को, और हर पेरेंट को कॉल किया जा रहा है भी उनका बच्चा वैक्सीनेट हुआ या नहीं हुआ। आपके वहाँ का मुझे पता नहीं, हमारे हरियाणा में जिस स्टेट में जिस सिटी में मैं रह रहा हूँ वहाँ पे बहुत जोरों शोरों से वैक्सीन चल रही है, हर स्कूल में हर बच्चे को वैक्सीनेट किया जा रहा है, और बोर्ड एग्जाम होते हैं टेंथ और ट्वेल्थ के।
मतलब यहाँ पे सारे बच्चे 15 टू 18 की रेंज में आते हैं, मतलब उनको वैक्सीनेट करके जहाँ तक उम्मीद जताई जा रही है उनको एक महीने के अंदर या डेढ़ महीने के अंदर, वन एंड हाफ मंथ्स के अंदर उनको वैक्सीनेट कर दिया जाएगा और वैक्सीनेट करने के बाद उनके अगले एक डेढ़ महीने में एग्जाम्स ले लिए जाएँगे। और जैसी ही कोरोना की सिचुएशन ठीक होगी स्कूल्स को ओपन करके उनको पढ़ाया जाएगा और फिर उसके बाद उनको क्या किया जाएगा, वहाँ पे एग्जाम दिलवाए जाएँगे। और एग्जाम्स होंगे आपके कौन से मोड में, ऑफलाइन मोड में। और ऑफलाइन मोड में जहाँ तक उम्मीद जताई जा रही है ऑफलाइन मोड में होंगे। अगर आप लोग कैसा एग्जाम देना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड है यार। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, दो बातें जरूर बतानी है आपने कमेंट सेक्शन में, क्या आपके वहाँ भी कोरोना की वजह से स्कूल बंद हुए हैं? और दूसरी बात, क्या आप लोग term two exam offline mode में देना चाहते हो ना? तो भाई मैं तो यही कहूँगा, जैसे वो बच्चे सफर करे थे, आप लोगों ने सफर नहीं करना है तो आपको टर्म टू एग्जाम्स को ऑफलाइन मोड में देना चाहिए, ठीक है। चाहे हम इसको थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर सकते हैं अगर कोरोना की सिचुएशन ठीक ना हो, हम बोर्ड से रिक्वेस्ट कर लेंगे सो that भी हमारे ये एग्जाम को थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर दिया जाए, so that we can prepare well. जब हम स्कूल में जाएँगे अच्छे से प्रिपेयर करके, सिचुएशन को अच्छे से समझ के उसको प्रिपेयर करके हम एग्जाम दे पाए। तो भाई एग्जाम जरूर दे देना टर्म टू के Boards Exams, मैं तो ये कहूँगा होने चाहिए। बाकी जहाँ तक उम्मीद जताई जा रही है टर्म टू के Boards Exams होंगे, ठीक है। और फिर और बात आती है सर ये किस मोड में होंगे, ऑब्जेक्टिव होंगे या सब्जेक्टिव होंगे? तो भाई बोर्ड ने पहले ही क्लियर कर दिया भी एग्जाम दोनों मोड में हो सकते हैं, मतलब ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, ये डिसीजन बाद में लिया जाएगा। आपका एग्जाम या तो प्योरली ऑब्जेक्टिव होगा या फिर प्योरली सब्जेक्टिव होगा, so it depends on the situation. आप दोनों तरीके से पढ़ते रहे। आपने ये देख लिया टर्म वन के अंदर भी ऑब्जेक्टिव पेपर भी मुश्किल हो सकते हैं, सब्जेक्टिव पेपर तो पहले आया ही करते थे, लेकिन ऑब्जेक्टिव पेपर भी मुश्किल हो सकते हैं। तो मैं तो यही बोलूँगा अपने एग्जाम्स के लिए पढ़ते रहें, बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन जारी रखें। ऑनलाइन में भी अच्छी प्रिपरेशन हो सकती है अगर आप अपनी कंसंट्रेशन से पढ़ना चाहें, ठीक है। तो भाई ऑल दी वेरी बेस्ट, अपनी प्रिपरेशन को जारी रखें और अपनी सेहत का ख्याल रखें, इस वायरस से बचते रहें, जितना हो सके कम बाहर निकले, लेकिन यार पढ़ाई जरूरी है तो पढ़ाई भी करनी है साथ साथ और इससे बचना भी है। So take care your, take care of yourself. Video को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और सबके साथ शेयर कर दो, टेंथ ट्वेल्थ इलेवेंथ सभी के साथ। Thank you so much, will meet you in the next session. जल्दी से क्लासेस में मिलते हैं।